वेल्कम तो सेली स कीचिन , सेली स किचिन में आपका बहुत बहुत सवागत है आज मैं बनाऊंगी अपने प्यारे प्यारे विवर्स लिए कुनाफा फ्रेंड्स ये कुनाफा एक अरबिक डेजर्ट है और ये खाने में बहुत-बहुत ज़ादा लग्जीज होता है तो फ्रें बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप मिल्क रहें एक लगी बटन वालु चाहिए यह है कॉन्फावर आप अरारोड भी लेग सकते हैं कॉन्फावर के जगा में यह अरारोड कॉन्फावर टू केबिल स्पून डाल दिये इसे आपको बच्छी तरह से मिक्स कर दें यह शक्कर यह मिल्क को हमें लगाता चलाते विए मिडियम हाई फ्लेम पे पकाना है जब तक यह ठीक ना हो जाए आप देखने हैं यह ठीक हो चुका है देखिए इसकी कंसिस्टेंसी देखिए यह ठीक हो चुका है अब हम चुल्हा बन कर देंगे फ्रेंड और इसे हम थोड़ी देल क पूल क्रीम चीज डाल देंगे यह बजार का खरीद रहुआ क्रीम चीज है फेंड आप चाहो तो आप प्रेंड चीज घर में भी बना सकते हैं बच्छी तरह से फैट कर इस तरह से आप इसे एक क्रीमी टेक्श्यर आप देख रहे हो ऐसा आना चाहिए तो इसे हम पच्छी बॉक्स चेको लिए और हमारा कुनाम्पा का ज़ियो फिलिंग है वो तेगार है अब हम चाशनी बनाएं एक कप शुगर जो हम इसमें डालेंगे एक कब पानी को शेकर को बच्ची तरह से नेगे और इसे अभी हमें हमें पकाना है इसका हमें एक चाशनी बनाना है इसे अब अब हमें इसे 5 मिनेट मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे अगर सिर्फ हमारा बन चुका है आप देख रहे हो और अब हम फ्लेम बन कर देंगे और इसमें अब मैं डालूंगी 1 टेबिल स्पॉन लेमन जूस इसे हम मिला लिए और अब हम इसमें डालेंगे यह है रोज वाटर रो अब कुनाखा बनाते हों कुनाखा बनाने के लिए आप गेते हैं यहां पर मैं यह खेमी यह लच्छा सेमय है यह मैं ले ली हूँ यह 200 ग्राम का है लच्छा सेमय एक्चली कुनाखा का डौ भी मार्कित में अबिलेबल है लेकिन कुनाखा का डौ जो है वह हर जगा नहीं म यहां जोटा पाल हो नाता है और अगर आप ऐसे समय से बनाना चाहिए तो आपसे लेकर आपलो से रोस्ट करण ए फिलाल मैं यहां ये लच्छे समय से पुनाफा बना रही हूं में तीन से चार चमर्श में बटर डाल रही हों मिल्क इट बटर जर्दे वाले कलर में डाल देएंगों और आसा वन बाइट एट टी स्पून इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लिए बॉल में 200 ग्राम केमी बच्छा से में ले ली हूँ अब हमें अच्छी तरह से इस तरह से क्रश करना है 4-5 टेबली स्पून बटर अपना इसमें डाल रही हूँ और इसे भी हमें खुब अच्छी तरह से मिलाना है बटर भी खुब अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो चुका है अब देख रहे हो अब हम इसे पैन में सेट करेंगों पुना का बनानी के लिए इस तरह आप एक पैन ल जग पर ऊसे पैन को अच्छी तरह से ग्रीक कर लें और अब हममने इसमें डालें यह से महियां इसको पर मैं डाल दी हमें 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 इसले घ्ल लियुर इंसे हमें बीलकुल इक्वेल Pablo ने तर देना है, यहाँ पर नेतर है, अब हम पर में दालेंगे कस्टर हम बनाया है इसके उपर डाल देंगे, यह जिर अज आप फैला देंगे, यह फेलीज एक चीज का दियान अब लेयर जो है इसका इसे आपको बच्ची तरह से ऐसा प्लेन कर लें और आप देखें ये साइड से किनारी किनारे से हम छोड़कर ये जो है फिलिंग डाले हैं अब जो बच्ची हुई सेमया है मैं इसको पर डाल दे रही हूं इस तरह से हिस्ता हिस्ता पिषज्टा इल्खे हापो से इस तरह से प्रेस कर लें तक सेथ हो pers है ये अपको आप है किसे हमारा पुनाफा तो बिल्कुल सेक हो गया है आप से ओपिसे मोच बना सकते हो अगर मह circum अगर मोच वह तो 100 fifty degrees Celsius में आप 20 MyhatAS कुले तुक पुनाखा पुछाहे निए और कोई तब आपांग तवा而 हो जाए को पनाखाhhhh पैन है इसे हम रख दिनगे और चुले पे गैस पे मीडियम लोग लिम पे आठ से दस में बन साइट पकने देए उसके बाद कि हम इसे पॉलेट पे उसी साइट पाएंगे और इस दोरान हम इस तरह से बीज बीच में अब इसे घुमाते रहेंगे पैन को इस तरह से ताकि देक्सकर लेते हैं यह देख़ा किनारी किनारे हमारे हल्का सा नवी ब्राउन हो चुका है अबयों ग्यास का चुद्या और इसे तंडा होने देंगे चाल से 5 मिनिट हम आपने और कम चाल وأल गते सी तो तोठने का जाए रहता है यह हल्का सा ठेंडा हो चुका है तो प्लेटना है तो प्लेटनी के लिए आप देख रहे हो इस तरह का मैं एक प्लेट ले ली हो और यह प्लेट को मैं इस तरह से इसको उपर डाल दी और अब मैं इसे पल्टूंगे यह देखिए मैं इसे पल्टी को मैं पल्ट ली हूँ अब आप यह प्यान देख रहे हो और यह प्यान को अच्छी तरह से साफ कर लिए तो बटर है जिसे हमने जर्दी के रंग मिलाए थे यह बटर हम इसमें डाल देंगे और पच्छी तरह से प्रीज कर लिए अब हम खुब तो आहिस्ता से यह पुनेफ़ा को इसमें हम डाल देंगे पैल में दिल्कुल लो मीडियम क्लिंपे हम इसे आठ से दस मिनेट तक दूसरी तरह भी पकाना है और आप यह मैकेट पैम्स आप इसे हर मिनेट पे इस तरह से आप इसे रोके करते रहे हैं यह तक्रिबल आठ मैं फिर वापस तीन से चार मिनाट तक छोड़ दूंगे बिल्कुल ठिंडा होने के लिए फिर इसे मैं निकाल दूंगे को मैं प्लेट में निकाल ली हूँ और यह भी हलका सा ठिंडा भी हो चुका है अब मैं इसमें चाशनी डालूंगी यह अभी हम हलके से कुनापा के उ कटी हुए पिस्ता के स्लाइस आप क्याल दे और इसको उपर आप एक ग्लेट चेरी डाल दें अब हम कुनापा को काट लेते हैं तो लीचे फ्रेंड्स कुनापा तैयार है आपके लिए आप इसे इंजॉय करें और आप जब भी कुनापा को सर्फ करेंगे तो आप उसके साथ यह चासनी रखना ना भूले क्योंकि अगर आपको जादा मीठा चाहिए तो आप कुनापा के उपर में यह चासनी डाल कर खा सकते हैं थैंक्यू सो मच फेंस थैंक्स एलॉट पर वाचिंग सेलिस कीचेन फिर मिलेंगे आप से एक नई रेसिपी के साथ तिल रेन गुद बाई एंड टेक क्यार